दोस्तों, इस वक्त मैं खड़ा हूँ Hotel Maaida पर। चिकन चंगेजी का नाम आपने बहुत सुना होगा। दिल्ली की एक बहुत ही पॉपुलर डिश है। आपको हर रेस्टोरेंट पर चिकन चंगेजी ज़रूर मिलेगा। चिकन चंगेजी की देन इसी रेस्टोरेंट की देन है, जो इनके फादर थे चंगेज़ pehelwan थे। pehelwan के नाम से ये रेस्टोरेंट मशहूर है। असली चिकन चंगेजी का अगर जायका लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर आना होगा। यहाँ की location का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिससे आप यहाँ पर आसानी से आ सकते हैं। काफी टाइम से मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि चिकन चंगेजी बनाना सिखाइए, Authentic pehelwan जी वाला। तो जायका लेना तो ज़रूरी है, क्योंकि बिना जायका लिए तो आप समझ नहीं पाएंगे कि टेस्ट कैसा है, इसलिए यहाँ पर आना पड़ा। आज संडे है और बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर भीड़ है। नॉर्मल डेज में मुझे पता नहीं कितनी भीड़ होती है, लेकिन आज मुझे आधा घंटा इंतजार करना पड़ा, तब मुझे बैठने के लिए जगह मिली। ये देखें, देखने में आपको कैसा लग रहा है। और बाकी जब मैंने इसकी पहली बाइट ली तो बस दिल से आवाज़ आई, वाह pehelwan वाह। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और जो नॉर्मल दिल्ली में चंगेजी मिलता है उससे इसका जायका बहुत ही ज़्यादा अलग है। आज मैं आपके लिए इसी चंगेजी की रेसिपी लेकर आया हूँ। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन वाला। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Khan's kitchen में आपका स्वागत है। मेरा नाम है वजीउर रहमान खान। तो चलें शुरू करते हैं। ये हमने चार टमाटर और पांच प्याज ली हैं और कुछ हरी मिर्चें। तो आप चार टमाटर और चार ही प्याज लें। टमाटर और प्याज के छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे इस तरह से। दोस्तों, दिल्ली के अंदर जो नॉर्मल रेस्टोरेंट्स पर चिकन चंगेजी मिलता है, हालांकि उनमें भी फ़र्क होता है, लेकिन जो pehelwan ka chicken changezi है उसमें और इनमें बनाने में तो थोड़ा सा फ़र्क है, बट टेस्ट में बहुत बड़ा फ़र्क है। तो यही फ़र्क मैं आज आपको सिखाने वाला हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो इसके हमने छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पाँच छः काजू और दो टेबल स्पून ये मगज़ है। ये एक थिकनिंग एजेंट भी है और अमल्सीफायर भी है। तो इसका काम होता है ग्रेवी को थिक करना और पानी को ग्रेवी से अलग ना होने देना। फॉर एग्जांपल, अगर आप बटर चिकन या शाही पनीर बना रहे हैं, उसके अंदर टमाटर और प्याज की जो ग्रेवी होती है उसको अगर आप ड्राई नहीं करेंगे, ग्रेवी को थोड़ा सा लूज़ रखेंगे, तो उसमें पानी सेपरेट आपको नज़र आएगा और बाकी वो नीचे बैठा हुआ नज़र आएगा प्याज और टमाटर। तो इसको ये एक स्मूथ टेक्सचर बना देता है, मिक्स हो जाता है, पानी को उससे सेपरेट नहीं होने देता। इसलिए हमने इसको इसमें ऐड किया है दो स्पून कश्मीरी लाल, एक स्पून नॉर्मल, दो स्पून धनिया पाउडर, पाँच छः हरी इलायची, सात आठ लौंग, सात आठ काली मिर्च इसमें ऐड कर देंगे, एक बड़ी इलायची और दो टुकड़े दो इंच के जावित्री, हाफ गार्लिक और डेढ़ इंच का टुकड़ा अदरक का, इसको हम बारीक स्लाइस करके इसमें ऐड कर देंगे। एक से डेढ़ गिलास इसमें पानी ऐड करेंगे और इसको रख देंगे मीडियम हीट पर उबलने के लिए, जिससे प्याज और टमाटर खूब अच्छी तरह से पक जाए। जब तक ये प्याज टमाटर रेडी हो रहा है, इस बीच में मैं आपको चिकन की प्रिपरेशन दिखा देता हूँ। ये हमने बोनलेस चिकन थाई के पीस लिए हैं। दो टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट इसमें ऐड करेंगे, साथ ही एक नींबू का रस इसमें ऐड करेंगे। दोस्तों, बहुत ही सिंपल वे में मैं आपको बनाना सिखाऊंगा, क्योंकि हर घर में ओवन नहीं होता है। हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च, एक टेबल स्पून तंदूरी मसाला या टिक्का मसाला, जो भी आपके पास हो वो इसमें ऐड कर दें।
थोड़ा सा इसके अंदर कलर ऐड करेंगे, वहाँ पर भी इसमें कलर ऐड किया था, लेकिन मैं इसमें बहुत थोड़ा सा कलर ऐड कर रहा हूँ, आपके ऊपर है आप कितना ऐड करना चाहते हैं। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। नमक आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि तंदूरी मसाले के अंदर नमक होता है, इसलिए हमने इसके अंदर नमक ऐड नहीं किया है। आप इसको चेक कर सकते हैं, अगर इसमें आपको नमक कम लगे तो नमक ऐड कर लीजिएगा। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करके छोड़ देंगे तकरीबन आधा घंटे के लिए। प्याज और टमाटर का पानी खुश्क हो चुका था और हमने इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। तो इसमें सबसे पहले क्या करेंगे, जो इसमें बड़ी इलायची हमने डाली थी और सिनेमन स्टिक्स, तो आप उसको निकाल कर फेंक दें, क्योंकि उसको पिसना थोड़ा सा मुश्किल होता है और जितनी खुशबू हमें चाहिए थी उतनी खुशबू इसके अंदर आ चुकी है। तो देखें ये इसको आप अच्छी तरह से थोड़ा सा देख के निकाल दें। तो इसका एक बारीक मिक्सी में पेस्ट बना लें। तो ये हमारा पेस्ट रेडी हो चुका है। 400 ग्राम दही ऐड करेंगे। ये कोशिश ना करें कि बहुत फ्रेश दही हो, क्योंकि उनकी जो ग्रेवी में थी वो उसमें अच्छी खासी खटास थी। एक टेबल स्पून इसमें हमने ऐड करी है कसूरी मेथी, जिसको हमने हल्का सा तवे पर रोस्ट करके पाउडर बना लिया था। एक टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे कोकोनट पाउडर। तो ये बस क्वांटिटी आप देख लें, इतना ही कोकोनट पाउडर जाएगा जितना मैंने इसके अंदर ऐड किया है। ये हाफ स्पून गरम मसाला, half spoon black pepper, half spoon ज़ीरा पाउडर, एक स्पून चाट मसाला। इन सब इंग्रेडिएंट्स को ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब इस पोजीशन में आने के बाद आप नमक और मिर्च टेस्ट कर सकते हैं कि अगर आपको लगे मिर्च कम है तो मिर्च ऐड कर लीजिए, क्योंकि इसमें हमने दही भी ऐड किया है। और नमक कम लगे तो नमक ऐड कर लीजिए, क्योंकि चाट मसाले की वजह से हमने नमक नहीं डाला था। तो अब हमने इसमें नमक ऐड कर दिया है। ग्रेवी को पानी डाल के थोड़ा सा और पतला करेंगे, थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे इसके अंदर। अब इसको 10 मिनट तक लो हीट पर कुक करेंगे और बीच बीच में इसको चलाते रहिए। 10 मिनट तक अच्छी तरह से इसको कुक होने के बाद इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये 10 मिनट हो चुके हैं और हमने इसको गैस को बंद कर दिया है। तो ग्रेवी हमारी रेडी हो चुकी है। चिकन को ग्रिल करने के लिए हमने नेट लिया है। आप चाहें तो स्कीवर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि हम इसको करने वाले हैं गैस के ऊपर। जैसे कि मैंने बताया था आपको बहुत सिंपल तरीके से सिखाऊंगा मैं कि बहुत ही आसानी से आप घर पे किस तरह से कर सकते हैं। इस प्रोसीजर से आप अपने घर के अंदर गैस के ऊपर ही कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से करना है। तो इस तरह की एक ये जालीदार प्लेट हमने इसके ऊपर बर्नर पर रख दी है। इससे बर्नर के को प्रोटेक्शन मिलेगा, जो इसके ऊपर से मटेरियल टपकेगा उससे बर्नर के सुराख बंद नहीं होंगे। और इस प्रोसीजर को तकरीबन 10 से 15 मिनट लगेंगे। तो बार बार आप इसको टर्न करते रहिए, फ्लिप करते रहिए।
और एक बात का ख्याल रखें, जब आप इसको इस्तेमाल करें या तो आप अपनी चिमनी या और एग्जॉस्ट फुल स्पीड पर चला कर रखें, जिससे आपके फ्लैट में, अपार्टमेंट में या किचन में ज़्यादा स्मोक क्रिएट ना हो। वैसे तो ये पंद्रह मिनट में पूरा तरह से टेंडर हो जाएगा, लेकिन आप इसकी फ़िक्र ना करें कि ये पूरी तरह से टेंडर हुआ या नहीं। आपको सिर्फ इसके ऊपर एक स्मोकी फ्लेवर लेनी है और बर्न मार्क लेने हैं इसके ऊपर, तो जिससे इसके अंदर एक अच्छी सी खुशबू क्रिएट हो जाएगी। That's it. तो प्रॉपर चिकन चंगेज़ी की अगर आपको खुशबू चाहिए तो इसको आपको ग्रिल करना लाजमी है, आपको इसको ग्रिल करना ही पड़ेगा। तो ये हमने थोड़ा सा हरा धनिया और जिंजर जूलियन रेडी की है। चिकन हमारा रेडी हो चुका है। अब हमने एक स्टील का बड़ा तवा लिया है। आप चाहें तो घर में जो नॉर्मल नॉर्मल फ्राइंग पैन होता है वो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि नॉर्मल उनके pehelwan के और नॉर्मल दिल्ली में जो चिकन चंगेज़ी होता है उसमें क्या डिफरेंस होता है। वो जो चिकन चंगेज़ी बनाते हैं वो एक एक प्लेट करके बनाते हैं। उसकी वजह ये होती है कि जब वो तवे के ऊपर डालते हैं तो उनका जो गैस होता है वो हाई स्पीड होता है, तो जब ग्रेवी जैसी ही उसके अंदर डालते हैं ऑयल के अंदर, वो फ्राई होने शुरू हो जाती है। हालांकि उसके अंदर पानी भी होता है तब भी टेम्परेचर हाई की वजह से वो फ्राई होती है। अब जैसे कि मैंने अभी इसके अंदर डाला तो पहला वाला तो फ्राई हुआ, जैसे ही मैंने दूसरा स्पून इसके अंदर ऐड किया तो एकदम टेम्परेचर इसका डाउन हो गया, क्योंकि हमारे पास वो कॉमर्शियल गैस नहीं है। तो इसलिए आप जब भी बनाएं तो थोड़ा-थोड़ा करके बनाएं पैन के अंदर, सारा एक साथ ना बनाएं। इसका हमने थोड़ा सा टेम्परेचर इंक्रीज़ किया है बीच में से जगह खाली करके। तो इसको अच्छी तरह से भूनना होगा। तो देखें अब इसकी रंगत इस तरह की हो गई है और अब इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया और जिंजर जूलियन। थोड़ा सा मसाले को और ज़्यादा ड्राई करेंगे और बस अब इसके अंदर थोड़ा सा गार्निश करेंगे जिंजर जूलियन और हरा धनिया से और एक्स्ट्रा पहले भी हमने डाला था लेकिन अब इसमें थोड़ा सा और गार्निश करने के लिए ऐड किया है। और बस ये रेडी है। गैस को अब कर देंगे बंद। तो दोस्तों ये रेडी है और ये है एग्जैक्टली pehelwan वाला चिकन चंगेज़ी। तो गैस को हमने बंद कर दिया है। तो आप इसको एंजॉय कर सकते हैं रुमाली रोटी, तंदूरी रोटी के साथ। हालांकि मैं इसको घर की रोटी से एंजॉय कर रहा हूँ। अभी आ रही है, मंगाई है मैंने बाज़ार से। तो दोस्तों ये तो हुआ बहुत ही शानदार pehelwan वाला चिकन चंगेज़ी। और आमतौर पर नॉर्मली जो आपको दिल्ली के अंदर मिलता है, अभी वीडियो बंद मत कीजिए, वो भी मैं दिखा देता हूँ क्योंकि इसमें टाइम लग रहा था बहुत और मैंने इसको बनने के लिए सारा एक साथ रख दिया। तो जो दिल्ली के अंदर मिलता है वो इस तरह से मिलता है। और ये वाला जो चिकन चंगेज़ी है ये बिल्कुल pehelwan वाले चिकन चंगेज़ी से अलग है। तो दोस्तों रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। दुआओं में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम।